हेलो स्टूडेंट्स, आज हम स्टडी करेंगे gradient of a scalar. तो बेसिकली प्रीवियस लेक्चर में जब मैंने आपको del operator स्टडी करवाया था तब मैंने आपको बोला था कि del operator पे हमें gradient, divergence, curl and Laplacian ये सारे के सारे ऑपरेशन बहुत डिटेल में स्टडी करने हैं। तो आज हम फर्स्ट ऑपरेशन स्टार्ट करेंगे ग्रेडियंट। तो basically gradient of a scalar, जैसा नाम से ही क्लियर है कि हमें स्केलर का लेना होता है, स्केलर फील्ड का हमें कैलकुलेट करना होता है ग्रेडियंट। तो अगर मैं सबसे पहले सिंपल लैंग्वेज में आपके साथ डेफिनेशन डिस्कस करूं तो डेफिनेशन क्या होती है, तो देखिए gradient of a scalar is a vector. ध्यान रखिएगा जो ग्रेडियंट है वो वेक्टर है, निकाला स्केलर का जा रहा है लेकिन है वेक्टर। तो gradient of a scalar is a vector that represents both magnitude and direction. Obvious सी बात है, वेक्टर है तो मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन दोनों रिप्रेजेंट करेगा। तो that represents both magnitude and direction of maximum rate of change of scalar. ठीक है, तो जिस स्केलर का आप ग्रेडियंट निकाल रहे हो, लेट सपोज वो स्केलर हम नाम दे रहे हैं यहां पर v, ठीक है, इस स्केलर का नाम मैं क्या ले रहा हूं, v ले रहा हूं। तो हम क्या बोलेंगे, gradient of a scalar v is a vector that represents both magnitude and direction of maximum rate of change of v। ठीक है, तो ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। और जैसा मैंने हमेशा बोला है, इंपॉर्टेंट चीजों का आपको नोट्स बनाते चलना है। तो यहां पर इस पॉइंट को अब अंडरस्टैंड करने के लिए या मैथमेटिकली कैलकुलेशन के लिए देखो यहां पर मैं एक फिगर आपको ड्रॉ करके दिखाऊंगा, क्योंकि ना हमें सिर्फ डेफिनेशन रटनी नहीं है। हमारा टारगेट जो है ना इस सब्जेक्ट में, हम हर एक चीज को फिगर वाइज सारी की सारी चीज अंडरस्टैंड करने वाले हैं। ठीक है, हमारा टारगेट क्या है यहां पर कि हम हर एक चीज को फिगर वाइज समझें। तो आप देखो यहां पर क्या हो जाएगा, अगर यहां पर मैं z axis ले लूं, यहां पर x axis और यहां पर y axis. इसके बाद अब अगर मैं इस तरीके से आपको शो कर दूं तो यहां पर अब आप अंडरस्टैंड करो, मैंने यहां पर देखो तीन, तीन स्ट्रक्चर बनाए, तीन डायग्राम मैंने बनाए। ठीक है, इन्हें मैं क्या कहूंगा यहां पर कॉन्टूर्स। तो बेसिकली इनके नाम मैं दे देता हूं V1, V2 and V3। तो यहां पर ये जो, अ, V1, V2, V3 है ना, ये क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं आपके, ये आपके रिप्रेजेंट कर रहे हैं कॉन्टूर्स at which v is constant. आपको ध्यान क्या रखना है, ये रिप्रेजेंट कर रहे हैं v1, v2, v3 contours at which v is constant. ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है, v आपका क्या है, कांस्टेंट है। अब यहां पर हम ग्रेडियंट निकालना चाहते हैं स्केलर फील्ड v का, तो इसे हम मैथमेटिकली कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं या कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं। तो देखो, अगर यहां पर मैं पॉइंट P1 ले लूं और यहां पर अगर मैं पॉइंट P2 ले लूं, ठीक है, तो point P1 and point P2 के बीच में जो ये आपका डिफरेंस होगा फील्ड में, ठीक है, we can calculate the difference in the scalar field dV between points P1 and P2। तो यहां पर जो हम dV कैलकुलेट करेंगे ना, ये जो डिफरेंस कैलकुलेट करेंगे स्केलर फील्ड में, ये आप कैलकुलेट करने वाले हो किसके किसके बीच में, point P1 and point P2 के बीच में। तो यहां पर इसे आप कैसे शो कर सकते हो, इसे आप यहां पर शो कर सकते हो कैलकुलस के थ्रू। आप जानते हो del V by del x dx plus del V by del y dy plus del V by del z dz, ठीक है। तो हमारा टारगेट क्या है, बहुत आराम से आप अंडरस्टैंड करो। तो हमारा टारगेट क्या है कि हमें यहां पर ग्रेडियंट मैथमेटिकली अब कैलकुलेट करना है। तो हम कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, by calculating the difference in a scalar field dV between points P1 and P2, ठीक है। तो यहां पर अब अगर आप देखोगे कैलकुलस के थ्रू हमने क्या लिखा, dV, dV मतलब चेंज इन v एक तरह से, तो वो क्या हो जाएगा, change in v with respect to change in x and total change in x। ऐसे ही करते हैं ना हम लोग। देखो जो v में चेंज है ना, वो क्या होगा, v में चेंज होगा ड्यू टू x में चेंज के कारण, और x में फिर कितना चेंज होगा वो आपने मल्टीप्लाई कर दिया, फिर v में चेंज होगा y में चेंज के कारण, फिर y में कितना चेंज होगा वो आपने मल्टीप्लाई कर दिया, फिर v में चेंज होगा z में चेंज के कारण, तो z में कितना चेंज होगा वो आपने मल्टीप्लाई कर दिया। देखो सपोज करो एक सिंपल सा मैं ऐसी नॉर्मल सा एग्जांपल ले रहा हूं, मान लो अगर del v by del x, तो अगर x में चेंज होता है वन का तो v में चेंज होता है लेट सपोज टू का, ठीक है। तो x में वन का चेंज होने पर आपका v में टू का चेंज हो रहा है, तो यहां पर यह भी तो बात आपको पता होनी चाहिए ना कि x में कितना चेंज हो रहा है। तो अगर x में मान लो थ्री का चेंज हो रहा है तो v में कितने का चेंज होगा, सिक्स का होगा ना। अगर x में वन का तो v में टू का, अब x में अगर थ्री का हुआ तो v में कितने का होना चाहिए, सिक्स का। तो आप देखो del v by del x क्या शो कर रहा है, change in v with respect to change in x, मतलब वो शो कर रहा है टू।
X में चेंज वन का हुआ तो v में टू का हुआ, और साथ में जितना x में चेंज हुआ, अब अगर x में चेंज थ्री का हुआ था तो अगर आप ये टू लिखोगे और ये थ्री लिखोगे तो आंसर कितना आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा। तो ये आपको ना मीनिंग क्लियर होनी चाहिए कि हम जो ये मैथमेटिक्स में कैलकुलस में जो dv लिखते हैं उसका मीनिंग क्या है, हम क्यों यहां पर पहले ये लिखते हैं फिर क्यों हम dx से मल्टीप्लाई करते हैं, ये सारी बातें आपको क्लियर होनी चाहिए क्योंकि ये सिर्फ इस सब्जेक्ट की बात नहीं है, ये हर एक सब्जेक्ट में आपके लिए यूजफुल रहेगा। अब आप देखो इस dv को रिप्रेजेंट कर लेने के बाद अब आपका टारगेट क्या होने वाला है कि आप इस dv को ऐसे लिख सकते हो क्या, देखो del v by del x A x plus del v by del y A y plus del v by del z A z dot, ध्यान रखना मैं डॉट प्रोडक्ट ले रहा हूं। अब हम क्या ले सकते हैं, dx A x plus d y A y plus d z A z. तो यहां पर आप देखो, आप जब आप डॉट प्रोडक्ट लेते हो तो आपको पता है A x dot A x one होता है और A x dot A y zero, A x dot A z zero होता है। मतलब आपको normally A x dot A x करना है, A y dot A y करना है, A z dot A z करना है। तो जब आप करोगे ए एक्स डॉट ए एक्स तो वन हो जाएगा, तो आंसर क्या बचेगा, del v by del x d x. A y dot A y one, तो आंसर क्या बचेगा, del v by del y d y. A z dot A z one, तो आंसर क्या बचेगा, del v by del z d z. तो सेम आंसर आएगा, बस मैंने ऊपर वाली लाइन को एक्सपांड करके थोड़ा सा रिप्रेजेंट कर दिया है। ये पॉइंट आपको क्लियर हो गया, आपको पूरा समझना है ग्रेडियंट को अच्छे से समझने के लिए। अब आप देखो ये जो है d x A x d y A y d z A z, ये हमने ऑलरेडी पढ़ रखा है जब हमने डिफरेंशियल लेंथ स्टडी किया था रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट सिस्टम में, तो ये आपका डिफरेंशियल लेंथ का ही तो फॉर्मूला है ना। तो यहां पर अब अगर हम थोड़ा सा आगे बढ़ें तो इसे मैं कुछ नाम दे देता हूं, अभी इसे मैं नाम दे देता हूं जी। तो आपका जी क्या है आपको क्लियर होना चाहिए, जी है आपका ये del v by del x A x plus del v by del y A y plus del v by del z A z, ये आपका जी है। और यहां पर ये आपका, आपको पता ही है, ऑलरेडी स्टडी कर चुके हो, डिफरेंशियल लेंथ है। तो ये जो आपका जी डॉट डी एल आया है, आप देख सकते हो आप जी भी आपका वेक्टर था A x A y A z, और डी एल तो वेक्टर होता ही आपको बताया डिफरेंशियल लेंथ। यहां पर भी वैसे देख सकते हो A x A y A z. तो आप देखो दो वेक्टर का जो डॉट प्रोडक्ट होता है तो उसको आप कैसे लिख सकते हो, dv is equal to G D L cos theta, ठीक है ना। वेक्टर जी वेक्टर डीएल का जब डॉट प्रोडक्ट हम करते हैं तो उसको क्या लिख सकते हैं, mod of G into mod of dl cos theta. Clear है, ये हम पढ़ चुके हैं स्टार्ट में, जब मैंने आपको स्टार्ट में वेक्टर का बेसिक्स बताया था। डॉट प्रोडक्ट हम ऐसे ही रिप्रेजेंट करते हैं ना। तो अब आप देखो अब अगर मैं ऐसे शो करूं dv बाई dl, तो dv बाई dl की वैल्यू क्या होगी देखो अब, ये हो जाएगा आपका g cos theta. ये पॉइंट आपको अच्छे से क्लियर हो रहा है, g आपको समझ में आ रहा है, ये है। अब आप देखो यहां पर dv बाई dl जो है वो क्या शो कर रहा है। अब देखो स्टार्ट में मैंने आपको डेफिनेशन दी थी, अगर आपने नोट्स बनाए हैं या अगर आप वीडियो में पीछे जाकर देखोगे तब भी आपको समझ में आएगा दोबारा से। देखो मैंने क्या बोला था, rate of change of v, ठीक है, मैंने बोला था maximum rate of change of v। तो ये आपका क्या शो कर रहा है, dv by dl, change of v। dl है क्या बेसिकली, dl क्या शो कर रहा है आप देखो ना, dl ये है, dl एक तरह से x के डायरेक्शन में चेंज, y के डायरेक्शन में चेंज, z के डायरेक्शन में चेंज, ये शो करता है आपका dl। तो यहां पर dv बाई dl, वैसे ये जो dl है और ये जो आपने नीचे यहां पे dl लिखा है, दोनों में क्या फर्क है? ये जो dl था ये आपका वेक्टर था, जब आपने डॉट प्रोडक्ट लिख लिया तो आपने क्या लिखा, mod of g mod of dl cos theta, लेकिन मीनिंग तो आपकी वही है, ठीक है। dl क्या शो कर रहा है, x डायरेक्शन में, y डायरेक्शन में और z डायरेक्शन में चेंज को शो कर रहा है। तो dv बाई dl ये शो कर रहा है चेंज इन v, ठीक है। अब यहां पर समझो, मैंने आपको बोला था मैक्सिमम रेट, तो maximum maximum rate of change, तो मैक्सिमम चेंज कब होगा? आप इस इक्वेशन को देखकर सोचो, मैक्सिमम चेंज तभी होगा जब ये cos थीटा क्या हो, वन हो जाए। तो cos थीटा वन कब होता है, जब थीटा कितना डिग्री होता है आपका, जीरो डिग्री होता है। तो अगर आप यहां पर थीटा की वैल्यू जीरो डिग्री ले लो तो देखो आप क्या आएगा, dv बाई dl जो है वो आएगा आपका g, और अभी तक मैंने आपको g नहीं बताया है, ठीक है। तो आप देखो dv बाई dl जो कि आपका g है, यही आपका ग्रेडियंट है। तो यहां पर dv बाई dl आपको क्या मिल रहा है, मैक्सिमम मिल रहा है। तो अगर इसकी मैं डेफिनेशन फिर से आपको बताऊं तो ग्रेडियंट की डेफिनेशन मैंने क्या दी थी आपको कि ग्रेडियंट आपका क्या है, एक वेक्टर है that represents both magnitude and direction. Magnitude and direction दोनों का दोनों रिप्रेजेंट करता है, और वो क्या शो करता है, किस डायरेक्शन को और किस मैग्नीट्यूड को शो करता है वो, that represents both magnitude and direction of maximum rate of change of v। या यहां पर आप बोल सकते हो, चूंकि यहां पर आंसर आपका पॉजिटिव है ना, आप बोल सकते हो maximum rate of increase of v। अगर यहीं पर आंसर आपका नेगेटिव आ जाता, माइनस जी आ जाता, तो आप बोलते हैं maximum rate of decrease of v, ठीक है। यहां पर बोलोगे maximum rate of increase of v, change की जगह आप इंक्रीज वर्ड भी यूज कर सकते हो। तो ये आपका आ गया dv by dl maximum is equal to g, और यही g जो है बेसिकली यहां पर आपका g क्या है, एक तरह से यहां पर आपका मॉड ऑफ g है, ठीक है ना। तो यही जो g है ना आपका, वो क्या शो करता है आपका ग्रेडियंट। तो यहां पर अब अगर मैं कुछ चीजें आपको और शो कर दूं फिगर में, तो आप देखो ये जो dl है ना, जो आपका dl वेक्टर है, ये कहां पर होता है, ये बेसिकली ये है आपका। आप P1 से P2 कैलकुलेट कर रहे हो ना, तो ये आपका dl है, डिफरेंशियल लेंथ है, और जो ग्रेडियंट है g वेक्टर, ये शो करता है आपका g। तो यहां पर अब अगर आप देखोगे तो थीटा जो है, थीटा क्या होगा, इन दोनों के बीच का एंगल हो जाएगा। पॉइंट क्लियर है? तो ये आपका एंगल बनेगा थीटा। तभी आपने क्या लिखा था, g डॉट dl की जगह g dl cos theta, यही होता है ना डॉट प्रोडक्ट। आ, वैसे g का जो डायरेक्शन है पॉइंट P पर, वो अभी इतना अच्छे से आपको क्लियर नहीं होगा। मैं अभी आपको सेपरेटली एक प्रॉपर्टी में भी सिखाऊंगा कि कैसा डायरेक्शन होता है, ठीक है। तो g मतलब क्या है आपका, ग्रेडियंट है। तो ग्रेडियंट को अगर मैं आप सेपरेटली यहां पर अब आपको शो कर दूं, ये सारी चीजें अंडरस्टैंड कर लेने के बाद, तो आप देखो अब ध्यान से, तो अब आप ध्यान से देखो, जो आपका ये g है ना, ये आपका del v, basically del v आप बोलते हो ग्रेडियंट, डेल v आपको शो करता है ग्रेडियंट को। और देख लो g वेक्टर कौन सा था आपका, del v by del x A x plus del v by del y A y plus del v by del z A z, यही था ना आपका g वेक्टर। तो बेसिकली हमने ग्रेडियंट ऑफ v शो कर दिया है। तो ग्रेडियंट ये आपका फुल एंड फाइनल आंसर है रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट सिस्टम में। अभी मैं आपको spherical and cylindrical coordinate system में भी फॉर्मूले शो करूंगा और उसके बाद नेक्स्ट लेक्चर में बहुत सारे न्यूमेरिकल भी करवाऊंगा। तो अब आप यहां पर देखिए, ये जो हम लोगों ने ग्रेडियंट ऑफ v शो किया है, इसके बाद कुछ प्रॉपर्टीज हमें पता होनी चाहिए ग्रेडियंट की। तो यहां पर वन बाय वन मैं प्रॉपर्टीज आपको डिस्कस कर रहा हूं। तो सपोज करिए अगर आप यहां पर बात करते हैं u प्लस v की, मतलब ग्रेडियंट ऑफ v की जगह अगर आप gradient of u plus v निकालते हैं तो आप इसे सिंपली लिख सकते हैं gradient of u plus gradient of v, ठीक है। तो अगर आपको दो स्केलर u और v ऑब्वियसली बात है स्केलर होंगे, तो अगर आपको दो स्केलर इस तरह से गिवन हो तो आप इस तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको del of uv means multiplication में अगर दो स्केलर गिवन हो तो आप किस तरीके से लिख सकते हैं, v del of u plus u del of v, ठीक है। जैसा सिंपल डिफरेंशिएशन की प्रॉपर्टीज होती है ना, वैसे ही है सेम, आप देख सकते हैं। उसी तरीके से अगर हम लोग बात करें del u by v means अगर दो स्केलर आपके डिवीजन में हो, ठीक है, तो ऊपर वाला u है, नीचे वाला आपका v है, तो आपका फॉर्मूला क्या बनता है, आपका फॉर्मूला यहां पर बनता है V del u minus u del v divided by v square, ये आपका फॉर्मूला यहां पर बन जाता है, ठीक है। अगेन सेम डिफरेंशिएशन वाला फॉर्मूला। और फोर्थ प्रॉपर्टी की अगर मैं बात करूं, डेल v की पावर अगर n हो तो यहां पर यह फॉर्मूला आपका बनता है n v की power n minus one into del v, ठीक है। तो ये आपका कंप्लीट फॉर्मूला बनता है। मींस कुछ प्रॉपर्टीज हैं और ये प्रॉपर्टीज सारी की सारी सेम है जैसी आप डिफरेंशिएशन की पढ़ते हो। इसके अलावा ये जो फॉर्मूलेस के बाद अगर मैं फिफ्थ प्रॉपर्टी की बात करूं, थोड़ी सी थ्योरिकल प्रॉपर्टीज भी हैं इसकी। तो अगर मैं थ्योरिकल प्रॉपर्टीज की बात करता हूं तो यहां पर अब आप समझो आपका डेल we जो है, ग्रेडियंट ऑफ we जो है, ठीक है, तो del v at point, at any point is perpendicular to the surface, आप बोल सकते हो constant v surface. Del v, del v at any point is perpendicular to the constant v surface that passes through that point. इसको समझो थोड़ा सा, इससे आपको ना ग्रेडियंट कैसे शो करते हैं वो भी आपको क्लियरिटी होगी फिगर में। आप देखो, मान लो ये आपका पॉइंट जो है, पॉइंट कुछ भी नाम दे दो, पी नाम दे दो, तो ये, ये आपका डेल we है, ठीक है। तो मैंने आपको क्या बोला, del v, del v at any point, मतलब पॉइंट पी पर, is perpendicular to the constant v surface. मैंने स्टार्ट में लिखाया था कि ये जो आपका v1, v2 और v3 है, ये v1 है ना, तो v1, v2, v3 जो हैं वो आपके क्या हैं, कॉन्टूर हैं, और उस पे आपका v क्या है, कांस्टेंट है, ठीक है। मैंने यही बोला था आपको। तो ये जो v1 है इस पे पूरा का पूरा v आपका क्या है, कांस्टेंट है। तो मैंने क्या बोला, डेल v मतलब ग्रेडियंट ऑफ v, क्या बताया मैंने आपको इसमें, del v at any point P is perpendicular to the surface that passes through that point, और सरफेस कौन सी, कांस्टेंट v surface, ठीक है। तो ये पॉइंट आप ध्यान में रख सकते हो। अगर आप चाहो तो मैं यहां पर भी आपको शो कर देता हूं। लेट सपोज पॉइंट Q है, तो ये आपका डेल v। तो ये आपकी होती है प्रॉपर्टी नंबर फिफ्थ। ये पॉइंट भी आपको अच्छे से क्लियर होना चाहिए। इसके अलावा आपकी एक और बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है डायरेक्शनल डेरिवेटिव। तो जो डायरेक्शनल डेरिवेटिव है ना, और उस पे जो न्यूमेरिकल है वो मैं एक सेपरेट लेक्चर में आपको डिस्कस करूंगा, ग्रेडियंट पे ही डिपेंड करता है, लेकिन अभी के लिए ये थोड़ा सा थ्योरिकल मीनिंग थोड़ा सा टफ हो गया है, तो आप इसको थोड़ा सा अच्छे से पहले अंडरस्टैंड करो, समझो इन थ्योरिकल मीनिंग्स को, ठीक है। आपको इन मीनिंग्स को लीव नहीं करना है जो मैंने आपको आज डायग्राम के थ्रू समझाया है, आपको समझने की कोशिश करनी है। तो यहां पर अब हमें अभी क्या करना है, अभी हमें यह टास्क परफॉर्म करना है कि हमने जो ग्रेडियंट का फॉर्मूला देखा है ठीक है, प्रॉपर्टीज तो सबके लिए सेम रहेंगी, लेकिन जो फॉर्मूला हमने देखा है वो देखा है रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट सिस्टम के लिए, कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम के लिए। आप देख सकते हो एक्स वाई जेड। अब हमें सेम फॉर्मूला देखना है cylindrical and spherical coordinate system के लिए। ठीक है, तो मैं आपको फॉर्मूला शो कर देता हूं यहां पर। तो आप देखो, अगर मैं सेम फॉर्मूला यहां पर शो करूं आपको सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट सिस्टम के लिए, तो फॉर्मूला आपका क्या हो जाएगा, ये फॉर्मूला आपका बन जाएगा del V is equal to del V by del rho A rho plus one by rho del V by del phi A phi plus del V by del Z A Z. और अगर मैं सेम फॉर्मूला आपको अब शो करूं स्फेरिकल के लिए, तो ये फॉर्मूला आपका बन जाएगा del V is equal to del V by del R A R, फिर आपका कितना हो जाएगा one by R del V by del theta A theta plus one upon R sine theta del V by del phi A phi. यहां पर अब आपके दिमाग में दो क्वेश्चन आएंगे। पहला, ये फॉर्मूले आए कहां से, दूसरा, हम इन्हें याद कैसे रखें। ठीक है, तो दोनों का आंसर है मेरे पास। पहले आप ये फॉर्मूलेज अच्छे से नोट कर लीजिए, फिर हम दोनों का आंसर देखते हैं। ये तीनों फॉर्मूले हैं आपके कार्टेशियन, सिलेंड्रिकल एंड स्फेरिकल में। तो अगर आपको याद हो तो प्रीवियस लेक्चर में हमने डेल का फॉर्मूला देखा था। डेल का फॉर्मूला क्या था? Del by del x A x, del by del y A y, del by del z A z. ठीक है, ये जो डेल का फॉर्मूला था आपका del operator का, हमने प्रीवियस लेक्चर में बहुत डिटेल में स्टडी किया है तीनों के तीनों कोऑर्डिनेट सिस्टम के लिए। Del by del rho A rho, del by del phi A phi, और साथ में था one by rho plus del by del z A z. और स्फेरिकल के लिए क्या था? Del by del r A r, one by r del by del theta A theta, और डेल बाई डेल फाई, और बाहर में यहां पर कितना था आपका one upon R sine theta. तो ये फॉर्मूला आपका था del operator का। और मैंने आपको एक ट्रिक भी सिखाई थी, वो ट्रिक आपकी सेम यहां पर भी वर्क करने वाली है, मैं फाइनल ट्रिक भी लिख दूंगा। तो आप देखो यहां पर किया क्या गया है, सेम है, आप देख लो तीनों का तीनों फॉर्मूला। वैसे ये फॉर्मूला तो मैंने अभी आपको थ्योरिकली भी डिराइव करके दिखाया है, ठीक है ना, जो जी आपको दिखाया था। तो यहां पर अगर आप देखोगे सेम है फॉर्मूला। कैसे सेम है आप देखो, यहां पर आपने डेल की जगह डेल we किया, देख सकते हो तीनों जगह। तो बस देखो यहां पर आपने वी, वी और वी लिख दिया।
यहां पर भी देखो आपने v, v और v लिख दिया, आप देख सकते हो, और लास्ट भी देखो आपने v, v और v लिख दिया, बस और कुछ नहीं है। और अगर मैं ट्रिक की बात करूं तो ट्रिक आपकी वही होगी, और वो ट्रिक के लिए जो मैंने अलग से लेक्चर लिया है उस लेक्चर को जितनी बार रिवाइज कर सकते हो उतनी बार करो, क्योंकि मैंने हमेशा बोला है एक ट्रिक और पता नहीं कितने सारे फॉर्मूले आप बड़े आराम से याद रख सकते हो। तो वही ट्रिक यहां पर भी एप्लीकेबल होगी। ट्रिक क्या है हमारी, one upon H one del by del U A U और साथ में V one by H two del V, और यहां पर चूंकि मैंने ट्रिक में यू वी डब्ल्यू लिया था तो इसको आप स्मॉल we ले लो नीचे वाले को फिर, और साथ में क्या हो जाएगा A small V one by H three del V by del W A W, ठीक है। तो यहां पर अब देखो आप, अगर मैं सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट सिस्टम का एग्जांपल लूं तो सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट सिस्टम में यू वी डब्ल्यू क्या थे आपके, रो फाई जेड, तो यू की जगह क्या पुट करते जाओगे, रो, वी की जगह फाई, डब्ल्यू की जगह Z. H one H two H three क्या थे, वन रो वन, तो एच वन की जगह वन, एच टू की जगह रो, एच थ्री की जगह वन, सेम। वैसे ही स्फेरिकल में क्या था, U V W R theta phi, ध्यान रखना यू वी डब्ल्यू मतलब ये यू वी डब्ल्यू, और साथ ही साथ यूनिट वेक्टर में भी यू वी डब्ल्यू। तो स्फेरिकल में यू वी डब्ल्यू, जहां जहां यू दिखाई देता है ना वहां वहां आर पुट करो, जहां जहां स्मॉल we दिखाई दे रहा है वहां वहां थीटा, जहां जहां स्मॉल डब्ल्यू दिखाई दे रहा है वहां वहां फाई, बस सिंपल है। और H one H two H three क्या थे, वन आर और R sine theta, simple put कर दो, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो ये आपका ग्रेडियंट का एनालिसिस होता है। अब नेक्स्ट लेक्चर में, बेसिकली नेक्स्ट टू लेक्चर में आपको क्या क्या करना है, पहला तो ग्रेडियंट पे कुछ बेसिक न्यूमेरिकल्स करने हैं ताकि आप इन फॉर्मुलेस का यूज सीख जाओ और ग्रेडियंट बड़े आराम से कैलकुलेट कर पाओ। और इसके अलावा जो मैंने आपको बताया ग्रेडियंट से रिलेटेड एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, प्रॉपर्टी है डायरेक्शनल डेरिवेटिव, उसको भी हम सीखेंगे एक सेपरेट लेक्चर में और उसके ऊपर भी एक क्वेश्चन करेंगे। तो अभी आपका ग्रेडियंट फिनिश नहीं हुआ है, अभी जस्ट बेसिक थ्योरी हमने स्टडी करी है। और एक चीज और, ग्रेडियंट जो है ये टॉपिक आप दोबारा पूरा का पूरा फिर से पढ़ोगे और डिटेल में पढ़ोगे जब हम लोग पोटेंशियल डिफरेंस या वोल्टेज स्टडी करेंगे, ठीक है, जब हम लोग इलेक्ट्रिक फील्ड स्टार्ट करेंगे बेसिकली। तो आज के लेक्चर में इतना ही, थैंक यू।